नमस्कार, आइए बात करते हैं आपके हाथ के बारे में। सबसे पहले बताएंगे आपकी कनिष्ठा उंगली के बारे में। कनिष्ठा उंगली सूर्य की उंगली के प्रथम पर्व तक पहुंच गई। व्यक्ति के अंदर नौकरी करे, व्यापार करे, कोई से भी क्षेत्र में कार्य करे, पूरी तरीके से इसके पास में उस काम को करने की क्षमता होती है, उसकी गहराई तक पहुंचता है, उसे ऊंचाई को प्राप्त करता है। आपका प्रथम पर्व मानसिक मजबूत है, व्यवहारिक पर्व मजबूत है, आर्थिक पर्व मजबूत है, यानी दिमाग से भी ठीक है, व्यवहार से भी ठीक है, बुद्धि से भी ठीक है, धन से भी ठीक है। बात करता हूं यहाँ पर मैं आपके सूर्य के पर्व के बारे में। सूर्य का पर्व जीवन के अंदर राज्य सरकार का काम करता है, यानी कुल मिलाकर अगर ब्रह्मांड में देखें तो सूर्य कारक होता है ब्रह्मांड का, और इस ब्रह्मांड पर यदि माइनर रेखाएं आपके सेकंड पर्वत पर आ गई हैं तो आपको झगड़े झंझट, सरकार से संबंधित कार्यों में परेशानी, इस तरह की चीज़ों का सामना करना पड़ता है। अभी यहाँ पर अगर देखता हूँ तो रोग के लिए भी मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि आपको सावधान रहना चाहिए हार्ट की बीमारियों के प्रति, यानी उस तरह का कोई रोग हो तो उसके प्रति भी आपको सावधानी बरतनी चाहिए। अब बात करते हैं इसके बाद में आपके यहाँ पर शनि की उंगली के बारे में। शनि की उंगली व्यक्ति के जीवन के अंदर स्वास्थ्य के लिए और साथ ही साथ धन की स्थितियों के लिए जानी जाती है। यहाँ पर यदि मैं ये रेखा देख देता हूँ तो ये वो रेखाएं होती हैं जिनके द्वारा मैं बार बार सावधान करता हूँ कि व्यक्ति को अपने लेन देन के अंदर ज़रूर ध्यान रखना चाहिए, यानी कि लेन देन में व्यापार, धन का लेन देन के बारे में या किसी को धन दे दें तो ऐसे व्यक्तियों का अभी बहुत ज़्यादा बड़ी रेखा नहीं है। अच्छी बात यह है कि बिखरी हुई है तो धन लौटने की संभावनाएं हैं, लेकिन कुल मिलाकर व्यक्ति का धन फंसता जरूर है। प्रथम पर्व पर भी कुछ माइनस रेखाएं हैं, स्वास्थ्य का फिर ध्यान रखिएगा क्योंकि ये शनि का पर्व है और ये घुटनों का कारक होता है, घुटनों के दर्द से संबंधित प्रॉब्लम जरूर देगा। आइए बात करता हूँ यहाँ पर मैं आपकी बृहस्पति की उंगली के बारे में। बृहस्पति की उंगली जीवन के अंदर जानी जाती है। आपकी साधना, आपकी पूजा, आप अपने भगवान के प्रति कितने सही हैं, बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर जब ये रेखा माइनर खिंच जाती है सेकंड पर्वत पर, मैंने हजारों बार बताया है कि पत्नी के साथ वैचारिक मतभेद हो जाते हैं, यानी कुल मिलाकर के पत्नी के साथ तालमेल में कमी हो जाती है। अब बात करते हैं नीचे के पर्व की, संतान का सुख सहयोग ठीक है। आइए बात करूंगा धन के पर्व के बारे में। धन का पर्व, और ये बहुत यहाँ पर इतनी सारी रेखाएं जब हो जाएं और एक दूसरे के ऊपर ना चढ़कर चले तो इसको कहते हैं धन का अच्छा स्रोत होना। लेकिन मैंने देखा है ज़्यादा धन जब होता है, इस प्रकार की ज़्यादा रेखाएं होती हैं तो व्यक्ति के दिमाग जो के अंदर जो योजनाएँ होती हैं वो एकदम बड़े रिस्क लेने वाली होती हैं। तो ऐसी ज़्यादा रेखाएँ में एक खबी खूबी तो होती है कि व्यक्ति के पास धन देने वाले खूब होते हैं, व्यक्ति धन खूब कमाता है, भाषा शैली अच्छी होती है, दो तीन भाषाओं पर कमांड भी होता है, परंतु ऐसे व्यक्ति के जीवन में उतार चढ़ाव भी उतनी तेजी के साथ चलते रहते हैं। आइए बात करते हैं सूर्य पर्व के बारे में। सूर्य का पर्व आपके जीवन में बताएगा यश मान सम्मान में आपको कितनी प्रॉब्लम है। यहाँ पर इस समय पर ये रेखाएँ माइनस रूपी जो लग रही हैं, इनके साथ में इन्होंने आप में जीवन में यात्राएँ कराई, तीर्थ आपको कुल मिलाकर भागदौड़ आपने करी करी, लेकिन वर्तमान में ये माइनस रूपी रेखा लग रही है। सम्मान को बचा करके रखिएगा। मुकदमों में जीत के प्रति ये अड़चन डालने वाली रेखाओं के रूप में जानी जाती है, तो ये अपने आप में अच्छा संकेत नहीं। अब बात करते हैं आपके धन के पर्व के बारे में। धन का पर्व और कुल मिलाकर जो धन का पर्व है ये यहाँ पर दबा हुआ है और यव जैसे चिन्ह के रूप में यहाँ पर प्रमाणित हो रहा है। अब धन के पर्व पर जब यव जैसा चिन्ह बन जाए और साथ ही साथ उसको रेखा स्क्रैचेस करने लगे तो ये समझ लीजिए कि धन जो होता है फंसा हुआ, उसका निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। दबा हुआ पर्व है, यानी जो गति पहले थी धन के आने की वो गति में कमी आई है। मैं बात करता हूं इसके बाद मैं आपके पर्व की, जिसको बोलते हैं बृहस्पति का पर्व। बृहस्पति का पर्व और उस पर मुझे कई हल्के से ब्रैकेट्स दिखलाई देते हैं, यानी चतुर्भुज टाइप के जब वो दिखलाई देते दे देते हैं, बहुत गहरे नहीं दिख रहे, तो ये अपने आप में वो स्थिति होती है जो बताती है कि व्यक्ति के पास में न जाने कई व्यक्ति अपने जीवन में मकान बनाता है, बेच भी सकता है, इस तरह की स्थिति यहाँ पर दिखलाई देती है। यानी संपत्ति है लेकिन उसका बिखराव, उसका बेकार जाना, उसका लोगों के प्रति चला जाना, वापस ना आना, ऐसे बहुत सारे बृहस्पति को अनुकूल नहीं है। यहाँ पर बात करता हूँ मैं आपके सीधा सीधा आपकी हृदय रेखा के बारे में। अगर आपकी हृदय रेखा को मैं वर्तमान में देखता हूं तो इससे गिरती हुई काफ़ी रेखाएं नीचे की तरफ हैं, यानी कुल मिलाकर हृदय रेखा यहाँ पर मैं इसको पीड़ित ही मानता हूं। यानी मैं फिर वही कहूँगा कि जो कोलेस्ट्रॉल से संबंधित रोग हैं, बीपी से संबंधित रोग हैं, उनके प्रति थोड़ा सा आपको सावधानी रखनी है। यहाँ कुल मिलाकर क्योंकि आपकी रेखा नीचे को ज़्यादा गिरी, व्यक्तियों के ज़्यादा काम आने के कारण भी मानसिक टेंशन हो जाती है। आप किसी के काम आए, उस वो आपके काम ही नहीं आ रहा, आपका पैसा ही नहीं दे रहा, इस तरह की बातें होती है। मंगल पर्व आपका बहुत मजबूत स्थिति के साथ है। यहाँ पर आपकी इस समय पर 65, 67 के आसपास यहाँ पर एज है यहाँ पर आपकी, लेकिन उसके बाद भी आपके आपकी यहाँ पर यदि देखते हैं तो यहाँ तो कुल मिलाकर ये मंगल रेखाएं, इनको बोलते हैं कर्म रेखाएं। कर्म रेखाएं निकल निकल करके जिस जिस पर्व से संबंध बनाए उसके फल मिलती हैं।
ये आपकी जब कर्म रेखाएँ चलती हैं तो ये कहीं ना कहीं आयु के पक्ष को काट कर जाती हैं, भाग्य रेखा को काट कर जाती हैं, बुद्धि रेखा को काट कर जाती हैं। यहाँ से निकल करके प्रत्येक रेखा का संबंध बनता है कि भाग दौड़ यानी ये सूर्य के पर्व तक। यहाँ पर देखें तो बुध पर्व यानी धन का पर्व, और धन के नीच पर्व के नीचे दो एक्स लग गए, यानी कि धन कमाया और धन पर लग गए ग्रहण। तो ये वो चीज़ें यहाँ पर दिखाई देती हैं। बहुत मेहनत का इंसान है, कर्म करने में विश्वास रखते हैं, काफ़ी जीवन में मेहनत की है। आइए बात करता हूँ आपकी बुद्धि रेखा के बारे में। बुद्धि रेखा, और यहाँ पर यदि बुद्धि रेखा को देखता हूँ तो ये बुद्धि रेखा यहाँ पे चली, और चलने के बाद में इस रेखा को यदि देखता हूँ तो ये लास्ट में जाकर जहाँ आपके जीवन का ये मोड़ चल रहा है, उस मोड़ पर जाकर के ये रेखा यहाँ पर अगर देखता हूँ तो ये कुल मिलाकर ये यहाँ पर आपको ब्रैकेट्स लगा लगेंगे देखने में, लेकिन ये ब्रैकेट्स नहीं है स्वतंत्र। ये कुल मिलाकर आपकी व्यापारिक रेखा को बुद्धि रेखा काट रही है, यानी इस तरह का यहाँ पर एक तरह से इसने एक तरह से कह सकता हूँ मैं यहाँ पर जाल बनाने का प्रयास कर रही है। यानी आपके इस समय दिमाग में काफ़ी उलझन है, और क्योंकि ये द्वितीय मंगल पर्व है और द्वितीय मंगल पर्व पर जब ये जाल जैसी रेखाएँ बनने लगे, ऊपर एक्स के चिन्ह भी मैंने आपको बताए, तो ये पूरा का पूरा यहाँ पर एक्स के चिन्ह भी और नीचे जाल जैसी स्थिति भी, यानी कुल मिलाकर के आपको एग्रेशन नहीं करना है, क्रोध नहीं करना है, नहीं तो किसी दो चार बातों के झगड़े के कारण और न्यायालय के चक्कर और काटने पड़ जाएँगे। तो ये इस तरह की चीज़ें हैं, तो यहाँ पर आपको इन सब चीज़ों से बचना है। मैं बात करता हूँ इसके बाद मैं आपकी सीधा सीधा चंद्र पर्वत के बारे में। चंद्र पर्वत और कुल मिलाकर ये पर्व यहाँ पर यदि देखता हूँ तो इससे निकलने वाली ये रेखाएँ यहाँ पर बहुत प्रयास कर रहे हैं, लेकिन उनको माइनस रेखा भी केतु पर्वत पर काफ़ी सारी काट रही हैं। यानी ये रेखाएँ जो माइनस रूपी काट रही हैं, राहु रेखाएँ, ये आपके जीवन में आपकी भाग दौड़ को व्यर्थ कर रही हैं। रोगों के लिए फिर मैं आपको सावधान करूंगा। चलिए आपके व्यापार के अंदर देखता हूँ। व्यापार में अगर देखें तो एक दो तीन चार रेखाएं बनती है और बाद में उनको काटती भी है रेखाएं, यानी कुल मिलाकर व्यापार जीवन के अंदर कई व्यापार करे व्यक्ति ने और उनमें परिवर्तन का सामना व्यक्ति को करना पड़ा, ऐसी स्थितियां दिखलाने वाली व्यापारिक रेखाएं भी हैं। इसके बाद देखिएगा आपकी भाग्य रेखा का स्वरूप है। ये भाग्य रेखा का स्वरूप यहाँ से जाकर के और यहाँ आपने ये चलते गए इस चीज से, और बहुत सारी रेखाएं आपके जीवन के अंदर राहु रेखाओं ने काटा है आपकी भाग्य रेखा को, जिसमें आपके जीवन में अप डाउन का सामना काफ़ी कुछ आपको करना पड़ा होगा। तो इसमें अप डाउन का काफ़ी कुछ सामना, और क्योंकि दूर स्थान से जुड़े हैं तो हो सकता है कुछ दूर स्थानों से जुड़कर एक्सपोर्ट इंपोर्ट जैसा भी काम कर लिया हो, या बहुत बहुत दूर तक माल की सप्लाई कर ली हो, इस तरह की स्थिति है। लेकिन फिर भी उसमें राहु रेखाएं बहुत कटी हैं, जीवन में उतार चढ़ाव का काफ़ी सामना आपको करना पड़ा है।
तो ये आपका यहाँ पर हुआ। अब बात करता हूँ आपके शुक्र पर्व के बारे में। शुक्र पर्व संसाधनों का पर्व होता है और यहाँ पर यदि देखता हूँ तो ये पर्व सूख गया है, यानी इसके अंदर वो रेखाएँ बिल्कुल एक तरह से समाप्त सी हुई हो रही हैं नीचे की तरफ। ये सूख जाना यानी कि धन पर ग्रहण लगना, आपके धन पर इस समय लोगों ने जो ले लिया है उससे लौटने की संभावना यहाँ भी कम नजर आई है। तो कुल मिलाकर ये शुक्र पर्व एक और चीज़ के लिए जाना जाता है। जब शुक्र पर्व सूख जाता है तो पत्नी रूठ जाती है, पत्नी जैसे विवादों का सामना होता है, जीवन में तलाक का सामना होता है, ऐसी स्थितियां भी जानी जाती हैं। तो ये हुआ वो आपका। और अब मैं बताऊंगा आपको आपके यहाँ पर एक मंगल रेखा के बारे में। ये मंगल रेखा यहाँ से जाकर के और कुछ दीप का सा स्थिति को बनाती हुई है। अंदर की तरफ भी ये टूट के चली है, स्थान परिवर्तन चली है पर दीप नहीं बना। कुल मिलाकर के ये वो रेखा है जो आपको साहस प्रदान करने का काम करती है। आइए बात करते हैं आपकी आयु रेखा के बारे में। आयु रेखा और यहाँ से ये मजबूती के साथ चलती हुई और सीधा मणिबंध की तरफ चल गई, यानी कुल मिलाकर सतहत्तर अठहत्तर वर्ष की आयु तो वर्तमान में है। तो ये आपकी आयु का परपक्ष मिला और आपके सारी ये तो हाथ पढ़ने का एक तरीका था जिसमें जितना ज़्यादा से ज़्यादा मैं पढ़ सका पढ़ा मैंने। आपके सवालों को मैं देखता हूँ। When will be finished court cases, जब आप मुझसे कहते हैं कि क्या कब होंगे मेरे कोर्ट कोर्ट मेरे कोर्ट केस मेरे कब फिनिश होंगे, ये संभावनाएं मुझे कम से कम पाँच साल तक नहीं लगती। चार से पाँच साल अभी ये सब चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा परेशान करने वाली हैं। उसके बाद काफ़ी कुछ राहत आपको मिलेगी। Divorce case decision in my favour और नॉट, वो भी क्योंकि मंगल पर्व से ही देखा जाता है और वहाँ जारी जैसी स्थिति है, वो भी मुझे आपके फेवर में नहीं आता दिख रहा। आपका धन पर ग्रहण कई जगह दिखाई दिया, हो सकता है आपको मोटा पैसा देना पड़े तो वो आपके पक्ष में आ जाए, तो वो भी तो अपने अपने आप में एक तरह की आपकी हारी हुई कि इतना बड़ा पैसा चला गया, फिर पक्ष में आया तो क्या आया। तो कुल मिलाकर पक्ष में आने के फेवर नहीं दिखाई देते। आप मैंने बहुत सारे दोस्तों को धन दे रखा है, क्या उनसे पैसा लौटेगा? थोड़ा बहुत पैसा उसमें से लौटेगा, बहुत ज़्यादा पैसा नहीं लौटेगा। बिजनेस अपॉर्चुनिटी के बारे में पूछ रहे हैं, इस समय स्थिति वो भी ठीक नहीं है, ज़्यादा डावाडोल चल रही है। कुल मिला करके संभल करके चले, आगे से किसी को धन ना दे तो अच्छा रहेगा। हेल्थ रिलेटेड इश्यूज हैं, बिल्कुल निश्चित रूप से हेल्थ रिलेटेड इश्यूज आपके हाथ के अंदर हैं, तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, डॉक्टरी देखरेख में आपको रहना है। लॉटरी सट्टा गैम्बलिंग इस तरह का आपने पूछा है, वर्तमान की स्थिति से कहीं लॉटरी का, कहीं सट्टे का, गैम्बलिंग का कोई भी किसी तरीके से यहाँ योग नजर नहीं आ रहा है।
तो आप के लिए मेरे पास उपाय में सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ है। मैं तो आपको कहूँगा एक बेहतरीन सा आपको यहाँ पर इस उंगली के अंदर यहाँ पर यहाँ पर आपको पहनना चाहिए एक माणिक्य, और एक दूसरे हाथ के अंदर इसी उंगली के अंदर आपको पहनना चाहिए मूंगा। तो दूसरे हाथ में इसी उंगली में मूंगा पहने, आपको साहस का कारक बनेगा, आपको रोगों से बचाएगा, आपको हार्ट के रोगों से बचाएंगी दोनों रिंग। आप चाहें तो मुझसे मंगवा सकते हैं, मैं आपके स्थान तक पहुंचा सकता हूं। तो एक उल्टे हाथ में मूंगा पहन लीजिए और राइट हैंड में आप माणिक्य पहन लीजिए, बस इतना करें। और यदि आपके यहाँ कोई सूर्य का फातिहा होता हो तो उसकी आप जो भी प्रार्थना होती है उसे करें, तो उससे भी आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। नमस्कार।